Hello friends, welcome back on my channel Padho English. I am here with a new video and this part is much fantastic. पहला पार्ट में मैंने आपको बच्चों के साथ इंग्लिश में बात करने के 50 सेंटेंसेस बताए थे और अब मैं अगले 50 सेंटेंस लेके हाजिर हूँ। पढ़ो इंग्लिश को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, हम टाइम बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करेंगे। फ्रेंड्स 50 सेंटेंस हम ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में बना चुके हैं तो हम फिफ्टी फ़र्स्ट सेंटेंस से स्टार्ट करेंगे। हमारा सेंटेंस है इसे लो, हम इसे इंग्लिश में कहेंगे टेक इट। अगला सेंटेंस है ध्यान से, तो हम इंग्लिश में कहेंगे बी केयरफुल। इसी तरीके से हमारा अगला सेंटेंस है अभी तुरंत, राइट नाउ. कोई चीज़ हमें उन्हें चखने के लिए देनी है तो हम कहेंगे taste it. Right now taste it. मेरी बात सुनो, लिसन टू मी। यहाँ लिसन की स्पेलिंग में टी आ रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप इसको लिस्टन पढ़ ले, ये लिसन है, टी साइलेंट होता है। बैठ जाओ को इंग्लिश में हम सिट डाउन पढ़ेंगे। मैं जानता हूँ या जानती हूँ को हम इंग्लिश में कहेंगे I know. मैं नहीं जानता, I don't know. I know and I don't know, very easy words. अब हमें इसे खाओ कहना है इंग्लिश में, तो हम कहेंगे ईट ईट। यहाँ पे ई ए टी ईट अलग है और I T ईट अलग है। ईट ईट। जोर से बोलो, स्पीक लाउडली। फ्रेंड्स, इस बीच मैं आपको एक जानकारी दे दूं, अगर आपने पहला पार्ट मिस कर दिया है तो ये जो आई वाला सिंबल आपको दिख रहा है, वीडियो पर क्लिक करने पर वो नज़र आएगा। अगर आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको मेरी जो प्रीवियस वीडियो है वो ओपन हो जाएगी। मैंने एरो बना रखा है रेड वाला, देखिए ये आई वाला बटन वीडियो पर क्लिक करने पर आएगा। जब आप इस बटन पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से मेरे जो दूसरे चैनल है वो और जो मेरी प्रीवियस वीडियो है वो ओपन हो जाएगी। इन पर क्लिक करके आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस है कोई खास बात, को इंग्लिश में कहेंगे एनीथिंग स्पेशल। कोई खास बात, एनीथिंग स्पेशल। कोई खास बात नहीं, नथिंग स्पेशल। अगला है साफ साफ बोलो, स्पीक क्लियरली। स्पीक क्लियरली। जाओ यहां से, go from here. Go from here. अगला सेंटेंस है अपनी पढ़ाई करो, do your studies. Do your studies. धीरज सब्र रखो, हैव पेशेंस।
इसे आप पेशेंट ना पढ़ लें, ये पेशेंस है, धीरज या सब्र को इंग्लिश में पेशेंस कहा जाता है। हार मत मानो, डोंट गिव अप। कभी हार मत मानो, नेवर गिव अप। कभी कभी बच्चे परेशान हो जाते हैं, हम भी परेशान हो जाते हैं, तो ये sentence हम अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं इजीली। मेरा विश्वास करो, बिलीव मी। मत जाओ, डोंट गो। यहाँ पर बिलीव मी और डोंट गो वर्ड यूज़ किया जाएगा। यहाँ मैं आपको एक और बात बता दूं फ्रेंड्स कि वीडियो के एंड होने पर जब ऐसे सिंबल्स आपको दिखें तो इन पर आप क्लिक कीजिएगा। ये मेरा एक और चैनल है कुक विद सपना, जिस पर मैंने टेस्टी और डिलीशियस रेसिपी अपलोड की है। यहाँ से आप डायरेक्टली उस चैनल पर चले जाएंगे और अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ उस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Let's back to the video. Sentence है उसे मत छुओ, डोंट टच दिस। बस करो अब, स्टॉप दिस नाउ। अगला sentence है इसे लिख लो, राइट इट डाउन। अपना गृह कार्य करो, डू योर होमवर्क। फ्रेंड्स, आप लोगों को बोलना भी सीखना होगा, तो जैसे मैं इन्हें प्रोनाउंशिएट कर रही हूँ, जैसे मैं इनका उच्चारण कर रही हूँ, वैसे आप भी करें। अपना मुंह बंद रखो, कीप योर माउथ शट। बकवास बंद करो, स्टॉप दिस नॉनसेंस। तो आप बोलना सीखेंगे ना तभी आपको आएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा। स्कूल जाने के लिए कहना है तो गो टू स्कूल, ब्रश करो कहना है तो डू ब्रश। जब तक आप दिन भर में इन्हें बोलेंगे नहीं, बच्चे के साथ बार बार नहीं कहेंगे, तो आप खुद भी नहीं सीख पाएंगे, ना आपका बच्चा समझ पाएगा, ना आपके फ्रेंड्स या फैमिली कोई और। तो आपको प्रैक्टिस करते रहना है। शोर मत करो को इंग्लिश में कहेंगे डोंट मेक नॉइस। तुम शरारती हो, इंग्लिश में कहेंगे यू आर नॉटी। जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे दोस्तों तब तक नहीं सीख पाओगे, तो प्लीज़ प्रैक्टिस करते रहो। सेंटेंसेस तो आप सीख रहे हैं फ्रेंड्स, लेकिन चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब्ड है तो शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। मैंने बिगिनर्स इंग्लिश के फर्स्ट और सेकंड पार्ट ऑलरेडी बना रखे हैं, तो उन्हें भी देखिए और इंग्लिश सीखिए मेरे साथ। इसके अलावा मेरा एक और चैनल है कुक विद सपना, जहाँ पे आपको बहुत ही स्वादिष्ट डिशेस मिलेगी। लिंक मैंने दी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, प्लीज़ सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चरण स्पर्श करना बहुत अच्छी बात होती है, हम अपने बच्चों को अक्सर सिखाते हैं पैर छूना बड़ों के, तो इन्हें इंग्लिश में हम कहते हैं टच स्टेप, चरण छूने को, और पैर छूने को कहते हैं टच फीट। इंग्लिश में ये थोड़ा डिफरेंट है।
यूनिफॉर्म पहनो, बच्चों को इंग्लिश में हम कहेंगे वियर यूनिफॉर्म। तुम्हारी यूनिफॉर्म पहनो, वियर योर यूनिफॉर्म। लड़ाई मत करो, डोंट फाइट. अगर दो बच्चे आपस में पढ़, लड़ाई कर रहे हैं तो don't fight with each other, ऐसा भी हम बोल सकते हैं। इसके अलावा अगर बच्चे का बर्थडे है और हमें उन्हें कहना है केक काटो, तो हम क्या कहेंगे, काट द केक. शर्माओ मत, कई बार बच्चे शर्माते हैं तो हम उन्हें कहेंगे don't shy, don't shy. So next sentence है चिंता मत करो। कई बार बच्चे परेशान होते हैं तो हम इंग्लिश में हमें उन्हें कहना है डोंट वरी. इसे याद करो, लर्न इट. खैर ये शब्द तो हम किसी और के भी साथ यूज़ कर सकते हैं, don't worry about it, learn this, like. इसे पढ़ो, रीड इट. ठीक से सुनो, लिसन केयरफुली। मैं फिर से बता रही हूँ, टी साइलेंट होता है, लिसन नहीं लिसन पढ़ते हैं इसे। Read it and listen carefully. आप भी मेरी बात केयरफुली सुनिए। अगला सेंटेंस, किताब खोलो को इंग्लिश में कहेंगे ओपन दी बुक। तुम जा सकते हो को इंग्लिश में कहेंगे you can go. Open the book, you can go. कोई भी पार्ट आप स्किप मत कीजिए, ठीक से सीखिए हर पार्ट को। दोपहर का भोजन कर लो को इंग्लिश में कहेंगे टेक लंच। आओ खेलो को इंग्लिश में कहेंगे लेट्स प्ले. दोपहर की जगह अगर रात्रि का भोजन होता तो हम कहते हैं टेक डिनर। सुबह का नाश्ता होता तो हम कहते हैं टेक ब्रेकफास्ट। नेक्स्ट सेंटेंस है विनम्रता से बात करो को इंग्लिश में हम कहेंगे टॉक पोलाइटली। कभी कभी बच्चे गुस्सा हो जाते हैं तो हम उन्हें सिखाएंगे कि प्यार से बात करो, टॉक पोलाइटली। कभी हम उन्हें कोई काम करने के लिए देते हैं, इसे करो तो इंग्लिश में हम कहेंगे डू इट. अभी करो तो do it now. It depends on the situation. अंदर आओ को इंग्लिश में कहेंगे कम इन। भूल मत जाना को इंग्लिश में कहेंगे डोंट फॉरगेट। आप भी भूल मत जाना, जो मैं सिखा रही हूँ उन्हें रिवाइज ज़रूर करना, याद ज़रूर करना, ओके। और हमारे आखिरी के दो सेंटेंसेस अब हमें सीखने हैं और उसके बाद आप क्या करेंगे, सेंटेंसेस को रिवाइज करेंगे। बाय बोलो, say good bye and take care yourself, अपना ख्याल रखना। फ्रेंड्स, ये जो लिंक्स आपको सामने नज़र आ रही हैं, इनमें से आप किसी भी लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको मेरे वीडियोस देखने को मिलेंगे और कुक विद सपना पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको मेरा एक और चैनल जो है वो ओपन हो जाएगा। प्लीज़ उस पर भी जाइए, विजिट कीजिए और चैनल को लाइक कीजिए।